संजेद दत और मादवी दिक्षित के अपेयर की खबरें एक समय में खुब बनती थी लेकिन दोनों कभी एक ना हो सके और फिल्मी परदे पर किसी फिल्म में नजर आए दोनों को करीब 20 साल हो गया है और अब खबर आ रही है कि इतने सालों बाद एक बार फिर से दोनों कशचा चल रही है उसमें पहले श्रीदेवी काम कर रही थी और उनके निधन के बाद मादुवी दिक्षित को ये फिल्म उवर की गई है करन जोहर के दर्मा परडक्शन की तरफ से फिल्म शिदत में श्रीदेवी के जगेह माधुरी को लाने की तैयारी हो रही है और अगर माधुरी ने शिदत में काम करने के लिए हां कह दिया तो फिर 20 साल के बाद संजे दत के साथ उन्हें दोबारा देखा जा सकेगा दरसल फिल्म शिदत की स्टार कास्ट में आलिया भट और वरुन दवन के अलावा संजू बाबा भी है अब ऐसे में देखना ये है कि क्या माधुरी होंगी संजे दत के साथ काम करने के लिए रिडी संजे दत की जिंदगी में तमाम लड़कियां आई संजे दत ने तीन बार शादी भी रचाई संजे आज अपनी तीसरी वाइप हमायता के साथ खुश है लेकिन आज भी उनके एक प्यार के अधूरे रह जाने का उन्हें मलाल है कुछ दिन पहले संजे दत ने कहा था कि अगर बॉलिवुड की किसी हीरोईन से उन्हें शादी करनी होती तो वो माधुरी दिक्षित से करते 90 के दशक में संजे और माधुरी दिक्षित के लिंपप की खबरे मीडिया में खुबा आती थी कहा गया कि फिल्म थानेदार के सेट पर शुरू हुई थी संजे और माधुरी की लव स्टोरी और फिल्म खलनायक के रिलीज होने से पहले ही खत्म हो गई ये कहानी 1993 में मुंबई में धमाके हुए और संजे पर गयर कानूनी हतिहार रखने का आरोप लगा वो टाडा में फस गए अचानक से उन्हें खलनायक समझ लिया गया संजे को जेल जाना पढ़ा और यहीं उस मोहबबत ने दम तोड़ दिया फिल्म साजन माधुरी और संजे की सबसे यादगार फिल्म है इस फिल्म में इनकी के मिस्ट्री ऐसी थी कि सल्मान खान इस जोड़ी के जादू के आगे कहीं गुम हो गए थे इस दोरान संजे और माधुरी का फियर काफी चर्चित था और फिल्म के प्रमोशन में इनका जम कर इस्तिमाल किया गया था